Good morning tenth class Hindi medium students, most welcome in this video. देखिए बेटा, कल के वीडियो में <clears throat> आपने जो स्टडी की थी वो पादपों में गतियां, अनुवर्तन एवं अनुकुंचन गति का अध्ययन किया था। ठीक है, आज मैं आपको एक नया टॉपिक जिसका नाम है जंतुओं में हार्मोन, जंतु हार्मोन, इस क्वेश्चन पर आज मैं आपको चर्चा करूंगा। देखिए आप, विभिन्न प्रकार के ऐसे क्रियाकलाप हैं जिनका नियंत्रण और समन्वय जंतुओं में हार्मोन के माध्यम से होता है। ऐसी विभिन्न प्रकार की घटनाएं जो हमारे सामने, हमारे द्वारा, किसी और के द्वारा घटित होती है, ये सभी घटनाएं यानी एक तरह से हार्मोन्स से नियंत्रित होती है, नियमित होती है। जैसे मान लीजिए हमें किसी से सामना करना पड़ा तो उस सामना करने के लिए हमें हिम्मत कौन दिलाएगा? या किसी जानवर को ले लीजिए आप, एक जानवर और दूसरा बड़ा जानवर, तो बड़ा जो होता है वो छोटे पर हावी होता है। तो छोटा जानवर यदि मान लो बड़ा शिकार करने के लिए उस पर अटैक करता है तो छोटे जानवर के पास दो विकल्प होते हैं कि या तो उससे वो लड़ाई करे या वो वहां से दौड़ लगा के भाग जाए। तो लड़ना और दौड़ना, लड़ना और दौड़ना दोनों ही अलग प्रकार की क्रिया है। अब इसका नियंत्रण कैसे हो भाई, लड़े या दौड़े? तो ऐसे कार्यों का संचालन आपने नाम सुना होगा एड्रीनलिन हार्मोन से होता है। तो एड्रीनलिन एक प्रकार का जंतु हार्मोन है, यानी व्यक्ति को हिम्मत दिलाने का काम करता है तो वो जंतु हार्मोन है। ऐसे हम देखें तो जैसे मान लो हृदय की धड़कन का बढ़ना, श्वसन दर का अनियमित होना, उपापचयी क्रियाएं बढ़ जाना, ये सब थायराइड ग्रंथि से स्रावित होने वाले थायरोक्सिन हार्मोन के द्वारा स्रावित होता है। हमारे रक्त में ग्लूकोज का नियंत्रण, जैसे नाम सुना है कई घरों में आपने सुना होगा कि शुगर की बीमारी है, तो इसको नियंत्रित भी हार्मोन ही करता है। अग्नाशय ग्रंथि से जो इंसुलिन हार्मोन स्रावित होता है, ये हार्मोन क्या करता है? ये शर्करा का नियमन करता है, रक्त में शर्करा का नियमन।
ऐसे हम देखेंगे कि एक जैसे लड़के और लड़कियों में एक निश्चित आयु पर, यानी किशोर अवस्था जब प्रारंभ हो जाती है तो लड़कों में जैसे दाढ़ी मूछों का आना, आवाज का भारी होना, ठीक है, ऐसे लक्षण उत्पन्न होने लगते हैं। ऐसे ही लड़कियों में आवाज पतली होना, हम्म, स्तनों का विकास होना, मासिक चक्र प्रारंभ होना, तो ये जो लक्षण है ये सब हार्मोन से केंद्रित है, ये हार्मोन से नियंत्रित होते हैं। तो इन सब की बात मैं आज इस वीडियो में करूंगा। तो सबसे प्रारंभ में लूंगा मैं, जैसे हम ग्रंथियों की बात करें तो मैं मस्तिष्क से स्टार्ट करूंगा। मस्तिष्क में हाइपोथैलेमस, पीयूष ग्रंथि और पीनियल ग्रंथि है, तीन ग्रंथियां पाई जाती है मस्तिष्क में। गर्दन में थायराइड, पैराथायराइड ग्रंथि पाई जाती है। हृदय के पास थाइमस ग्रंथि पाई जाती है। आमाशय के नीचे अग्नाशय ग्रंथि पाई जाती है और वृक्क के ऊपरी भाग पर अधिवृक्क ग्रंथि पाई जाती है। और नर में जनन ग्रंथि को वृषण कहते हैं और मादा में जनन ग्रंथि को अंडाशय कहते हैं। तो ये सब ग्रंथियां मानव शरीर में है और इन ग्रंथियों से स्रावित जो पदार्थ है उसको हार्मोन कहते हैं। तो देखिए बेटा, आज का जो टॉपिक है उसका नाम है जंतु हार्मोन। तो सबसे पहले तो इसकी एक लाइन की परिभाषा आप लिख सकते हैं, हार्मोन होते क्या है। तो हम कहेंगे वे रसायन, वे रसायन जो शरीर में अल्प मात्रा में स्रावित होते हैं तथा सीधे ही रक्त में स्थानांतरित कर दिए जाते हैं, ऐसे रसायनों को हार्मोन कहते हैं। ठीक है, अब ये हार्मोन स्रावित किससे होते हैं? अंतःस्रावी ग्रंथियों से। हार्मोन किससे स्रावित होता है? अंतःस्रावी ग्रंथियों से। देखो, अंतःस्रावी जो ग्रंथियां हैं, यानी हमारे शरीर में देखें हम अंतःस्रावी तंत्र, ग्रंथियां दो प्रकार की होती है, एक बाह्यस्रावी, एक अंतःस्रावी और तीसरी मिश्रित, तीन प्रकार की ग्रंथियां हैं। हम केवल ग्रंथियों की बात करें बेटा, देखो ग्रंथियां, तो ग्रंथियां तीन प्रकार की हैं। नंबर वन बाह्यस्रावी, अंतःस्रावी और नंबर तीन मिश्रित। देखिए, बाह्यस्रावी मतलब ऐसी ग्रंथियां जो अपने पदार्थों को नलिका के द्वारा, नलिका के द्वारा स्रावित करती है। ठीक है, अब इसमें हम जैसे मैं, मैं जैसे बात करूं यहां पर, बहिःस्रावी ग्रंथि एक प्रकार की हम जैसे देखें तो यकृत, यकृत बहिःस्रावी ग्रंथि है, यकृत के द्वारा पित्तरस स्रावित होता है और वो बहिःस्रावी ग्रंथि है। दूसरा मैं बताऊं आपको, जैसे अग्नाशय, वृषण और अंडाशय, ये तीनों मिश्रित ग्रंथि है। अग्नाशय, वृषण और अंडाशय, ये तीनों मिश्रित ग्रंथि है। बाह्यस्रावी ग्रंथि है वो यकृत है। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? यकृत। मैं इसको पार्ट नंबर दो में, पार्ट नंबर छह में आपको डिटेल से पढ़ा चुका हूं। यकृत, यकृत से स्रावित होता है पित्तरस, और पित्तरस एक तरह का बाह्यस्रावी पदार्थ है। जबकि अंतःस्रावी में देखें आप तो देखो पीयूष ग्रंथि, हाइपोथैलेमस ग्रंथि, पीनियल ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, पैराथायराइड ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि, थाइमस ग्रंथि, ये सब अंतःस्रावी है। अंतःस्रावी का मतलब वे ग्रंथियां जो बिना नलिका की सहायता से अपने रसायनों को सीधे ही रक्त में स्थानांतरित कर देती हैं, उन्हें अंतःस्रावी ग्रंथियां कहते हैं। यानी बिना नलिका की सहायता से, इसका मतलब अंतःस्रावी ग्रंथियां नलिका विहीन होती हैं। आप एक लाइन में कह सकते हो कि नलिका विहीन ग्रंथियां जो अपने रसायनों को सीधे ही रक्त में स्थानांतरित करती हैं, उन्हें अंतःस्रावी ग्रंथि कहते हैं। नलिका विहीन ग्रंथियां जो अपने रसायनों को सीधे ही रक्त में डाल देती है, उन्हें अंतःस्रावी ग्रंथि कहते हैं। उदाहरण, पीयूष ग्रंथि, हाइपोथैलेमस ग्रंथि, पीनियल ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, पैराथायराइड ग्रंथि, थाइमस ग्रंथि, हाँ, ये सब ग्रंथि अंतःस्रावी है। ठीक है, अब यहां पर अग्नाशय मिश्रित में देखो, ऐसी ग्रंथियां जो अपने पदार्थों को नलिका की सहायता से भी स्रावित करती है और बिना नलिका की सहायता से भी। ध्यान से सुनना, अग्नाशय ग्रंथि जब अग्नाशय रस स्रावित करती है तो अग्नाशय रस पाचक रस है जो पाचन क्रिया में काम आता है। लेकिन जब ये हार्मोन स्रावित करती है ग्लूकेगॉन और इंसुलिन, तभी अंतःस्रावी कहलाती है। जब अग्नाशय रस बनता है वह स्रावी ग्रंथि, और जब ग्लूकेगॉन और इंसुलिन हार्मोन हो तो अंतःस्रावी ग्रंथि। वृषण में देखिए, वृषण जब शुक्राणुओं का स्त्रावण करता है, यानी वृषण जब शुक्राणुओं को स्त्रावित करता है तो ये बाह्यस्रावी ग्रंथि है। लेकिन जब टेस्टोस्टेरोन हार्मोन स्त्रावित होता है तो ये अंतःस्रावी ग्रंथि है। ऐसे ही अग्नाशय अंडाशय में देखिएगा, अंडाशय से जब अंडाणु का उत्सर्ग होता है तो ये वही स्रावी है, और जब अंडाशय से एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन हार्मोन स्रावित होता है तब ये अंतःस्रावी है। इस प्रकार ये तीनों मिश्रित ग्रंथि है। चलिए आगे देखिए बेटा, देखिए आप डायग्राम, आपके सामने ये मानव की अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, ये नर और ये मादा, ठीक है। दोनों में मैं आपसे बात करूं तो केवल अंतर कहां आएगा, वृषण और अंडाशय में, बाकी सब ग्रंथियां सेम है। देखिए आप, मस्तिष्क, मस्तिष्क में आपको हाइपोथैलेमस, पीनियल और पीयूष, ठीक है। गर्दन में आप देखें तो अवटु ग्रंथि, अवटु ग्रंथि कहते हैं थायराइड को, थायराइड ग्रंथि का नाम है अवटु और पैराथायराइड का नाम है परावटु। थायराइड ग्रंथि को हिंदी में अवटु ग्रंथि कहते हैं और पैराथायराइड को परावटु कहते हैं, ठीक। थाइमस ग्रंथि ये हृदय के पास होती है, ठीक है। Then अग्नाशय ग्रंथि ये, ये आमाशय के नीचे होती है। अधिवृक्क ग्रंथि वृक्क के ऊपर है और जो वृषण ग्रंथि है वो जननांग क्षेत्रों में पाई जाती है। नर की एक प्रकार की जनन ग्रंथि है और यह जननांग क्षेत्रों में पाई जाती है। इधर देखें आप, यहां तक पूरी ग्रंथियां सेम, जैसी नर में ऐसी मादा में। अंतर कहां आएगा? जनन ग्रंथि में। नर में जैसे वृषण ग्रंथि पाई जाती है, इसके स्थान पर मादा में अंडाशय ग्रंथि पाई जाती है। तो यह है अंतःस्रावी तंत्र, ठीक है। अब इसको आप आसानी से बना भी सकते हो, बड़ा सिंपल है तरीका बनाने का। देखो बेटा, बड़ा सिंपल तरीका है। सबसे पहले आप सिर वाला भाग बनाओ ये, फिर ये गर्दन वाला भाग, यहां से आप कंधे का भाग निकाल दो, ये आप शरीर का भाग, ये कमर का भाग, ये लो। यहां पर आपको क्या बनाना है, यानी हमें एक स्ट्रक्चर सेट करनी है कहां पे क्या होता है। तो ये सिर है, ऐसा लग रहा है खोपड़ी है, और खोपड़ी में यहां पर क्या है, मस्तिष्क है। ठीक है, तो यहां जो मस्तिष्क होता है ये इस तरह, इसमें हम देखें तो यहां जो ग्रंथि है वो हाइपोथैलेमस है, हाइपोथैलेमस। ठीक है, अब इस जगह आप देखोगे यहां तो ये पीनियल ग्रंथि है, इसे बायोलॉजिकल क्लॉक कहते हैं, पीनियल ग्रंथि, और ये आपकी पीयूष ग्रंथि। ठीक, अब जो गर्दन वाला भाग है ये, तो गर्दन वाला जो भाग है यानी गर्दन में आप देखें यहां से जो श्वास नली आती है, ये श्वास नली इधर निकलती है। तो यहां गर्दन में जो पाई जाती है गले में श्वास नली के दोनों ओर, इसे कहते हैं थायराइड, और थायराइड को कहते हैं आवटू ग्रंथि। क्या नाम है थायराइड का? अवटु ग्रंथि। और इसी थायराइड में चार संरचनाएं होती है, चार गोलिकाएं होती है, जिन्हें पैराथायराइड कहते हैं, और पैराथायराइड को कहते हैं पैरावटु ग्रंथि। ठीक, अब देखें हम यहां से जहां हर्ट होता है, इस हर्ट के पास हम देखें तो इस तरह की संरचना है।
हार्ट के पास, हृदय के पास। तो इस ग्रंथि को कहते हैं थाइमस ग्रंथि, ठीक है। अब यहां पे आप देखें जहां पाचन तंत्र है, ये आमाशय वाला भाग, यहां इस जगह देखो यकृत ग्रंथि होती है, लेकिन यकृत को इसमें दर्शा नहीं रहे क्योंकि वो बहिर्स्रावी ग्रंथि है। और इस जगह देखो ये ये होती है अग्नाशय, पैंक्रियाज या अग्नाशय ग्रंथि। जैसा बता रहा हूं ऐसा ही आपको बनाना है। ये आमाशय, आमाशय के नीचे अग्नाशय ग्रंथि पाई जाती है। फिर हम देखें वृक्क, तो वृक्क जो है वो कशेरुक दंड के दोनों ओर स्थित है, रीढ़ की हड्डी के। तो यहाँ दोनों वृक्कों की ऊपरी सतह पर आप देखोगे यहाँ तो अधिवृक्क ग्रंथि पाई जाती है, इसे एड्रीनल ग्रंथि कहते हैं, अधिवृक्क। तो नर और मादा में यहां तक सभी समान है, यहां तक कोई अंतर नहीं है। अब यदि आपको ये नर अंतःस्रावी तंत्र बनाना है, नर अंतःस्रावी तंत्र, तो आपको क्या करना है यहां पर, इसमें आपको बनाने हैं वृषण। क्या बनाने? वृषण बनाने हैं। और वृषण जननांग क्षेत्रों में नर में स्थित है। ये ये आपकी वृषण ग्रंथि है, आपकी मतलब नर की वृषण ग्रंथि। अब यदि इसके स्थान पर, अब ये इस समय नर अंतःस्रावी तंत्र कहलाएगा, यह है नर अंतःस्रावी तंत्र, ठीक है। अब इसको मैं मादा अंतःस्रावी तंत्र बनाऊं तो केवल वृषण ग्रंथि हटाकर यहां पर अंडाशय ग्रंथि लगानी है, दोनों का चित्र अलग होता है। ये नर अंतःस्रावी तंत्र है और दूसरा मादा अंतःस्रावी तंत्र होता है। तो यहां देखिए, अब मैं इसको मादा अंतःस्रावी तंत्र में बदल रहा हूं, वृषण हटा रहा हूं, यहां अंडाशय लगाऊंगा। देखिए देखिए बेटा, ये देखिए, ये है अंडाशय।
ग्रंथि। अब इस समय यह है मादा अंतःस्रावी तंत्र। इस समय क्या है ये? इस समय अब ये हो गया मादा अंतःस्रावी तंत्र। अब यदि हम एक में वृषण भी यहां लगा दें, अंडाशय भी यहां लगा दें, तो दोनों संभव नहीं है, क्योंकि नर में पाया जाता है वृषण और मादा में पाया जाता है अंडाशय। ठीक है, तो ये तो थी बात चित्र की। अब एक एक करके हम इनके टॉपिक देख लेते हैं फटाफट। इसको मैं कर देता हूं साफ यहां से। तो परिभाषा बेटा आपने पढ़ ली जंतु हार्मोन की। अब हम बात करते हैं जंतु हार्मोन जो है अंतःस्रावी ग्रंथियों से स्रावित होते हैं। जंतु हार्मोन अंतःस्रावी ग्रंथियों से स्रावित होते हैं। ठीक है, जंतु हार्मोन एक प्रकार के रासायनिक पदार्थ हैं जो अंतःस्रावी ग्रंथियों से स्रावित होते हैं। ये ग्रंथियां कई प्रकार की होती है। अब देखो मैं एक एक ग्रंथि आपके सामने ले रहा हूं, ऐसे ही आपको पढ़ना है। नंबर वन, हाइपोथैलेमस ग्रंथि। देखो तो ऐसे ही आपको एक एक ग्रंथि लेनी है, इसी तरह पॉइंट बना के लिखना है सब में। नंबर एक, पहला पॉइंट लिखोगे इसमें, यह ग्रंथि हाइपोथैलेमस, यह ग्रंथि मस्तिष्क के में मस्तिष्क में स्थित होती है। यह ग्रंथि मस्तिष्क में स्थित होती है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट आप लिखेंगे, इस ग्रंथि से इस ग्रंथि से प्रेरक तथा निरोधी हार्मोन, इस ग्रंथि से प्रेरक तथा निरोधी हार्मोन स्रावित होता है। जो प्रेरक हार्मोन है ये पीयूष ग्रंथि को हार्मोन स्रावित के लिए प्रेरित करता है। निरोधी हार्मोन पीयूष ग्रंथि को हार्मोन स्रावित करने के लिए रोकता है।
यानी निरोध करता है विरोध करने वाला, प्रेरित, प्रेरक प्रेरित करने वाला। यानी एक तरह से समझ लीजिएगा कि हाइपोथैलेमस ग्रंथि पीयूष ग्रंथि को अपने नियंत्रण में रखती है। पीयूष ग्रंथि को ये हार्मोन स्राव के लिए प्रेरित भी करता है और उसको रोकता भी है। इसलिए हाइपोथैलेमस ग्रंथि को हेड मास्टर ग्रंथि कहते हैं। देखो पीयूष ग्रंथि केवल मास्टर ग्रंथि है, लेकिन यहां पर जो हाइपोथैलेमस है ये हेड मास्टर ग्रंथि है। ठीक है, तो यहां हम कहेंगे नंबर तीन, यह है पीयूष ग्रंथि को, यह पीयूष ग्रंथि को हार्मोन स्रावित करने या रोकने में नियंत्रित करता है। नंबर एक और लिख लो, इसे head master, master of the master, इसे हेड मास्टर ग्रंथि कहते हैं। यानी आप पढ़ोगे प्रेरक हार्मोन को कहते हैं रिलीजिंग हार्मोन और निरोधी को कहते हैं इनहिबिटरी हार्मोन, इनहिबिटिंग हार्मोन, प्रेरक और इनहिबिटिंग। अब ये जो निरोधी हार्मोन है ये वृषण के अंदर सर्टोली कोशिका से भी स्रावित होता है, inhibiting hormone. Anti Mullerian hormone ये सर्टोली कोशिकाओं से भी स्रावित होते हैं। लेकिन इन सबको जो नियंत्रण करने वाला है सब ग्रंथियों को, वो पीयूष ग्रंथि है, और पीयूष ग्रंथि को नियंत्रित करने वाला हाइपोथैलेमस है। इसलिए हाइपोथैलेमस को कहते हैं हेड मास्टर ग्रंथि, क्योंकि मास्टर को नियंत्रण कौन करता है? हेड मास्टर। ठीक है, तो यहां पर हाइपोथैलेमस दो प्रकार के हार्मोन, अब इनके अंदर बहुत सारे हार्मोन हैं। यदि मैं बताऊं हाइपोथैलेमस ग्रंथि से लगभग 12-13 प्रकार के हार्मोन स्रावित होते हैं, जो अभी आपके टॉपिक में नहीं आएंगे। आगे आप जब पढ़ोगे बारहवीं क्लास में तो ये सब हार्मोन आपको एक एक करके पढ़ने, बहुत बड़ा टॉपिक है। ठीक है, तो यहां पर मैं अब दूसरी ग्रंथि लेता हूं, पीयूष ग्रंथि। नंबर दो, पीयूष ग्रंथि, इसको इंग्लिश में कहते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड। पहला पॉइंट तो आप यहां यही लिखोगे कि यह ग्रंथि भी कहां स्थित है? मस्तिष्क में।
मस्तिष्क की अधर सतह पर यह ग्रंथि पाई जाती है और इस ग्रंथि से स्त्रावित होने वाला जो हार्मोन है उसको हम कहते हैं पिट्यूट्राइन हार्मोन। जबकि पिट्यूट्राइन कोई हार्मोन नहीं है, यह हार्मोनों का समूह है। आप जब आगे पढ़ोगे, आप सीनियर क्लास में बीएससी लेवल आगे पढ़ते जाओगे तो पिट्यूट्राइन कोई हार्मोन ही नहीं है, पिट्यूट्राइन हार्मोनों का समूह है। उसके अंदर gonadotropin, growth hormone, oxytocin, prolactin, vasopressin, thyroid stimulating hormone and follicle stimulating hormone, ये सब हार्मोनों का समूह है, वो कहलाता है पिट्यूटरी, पिट्यूट्राइन हार्मोन। और यह जो ग्रंथि है वो अन्य ग्रंथियों पर हार्मोन स्रावित करने का नियमन रखती है, नियंत्रण करती है, इसलिए पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? मास्टर ग्रंथि। तो इसमें आप पहला पॉइंट लिखेंगे, यह ग्रंथि मस्तिष्क के पास होती है। दूसरा, इस ग्रंथि से पिट्यूटराइन हार्मोन स्रावित होता है। ठीक है, जबकि पिट्यूटराइन हार्मोन यह हार्मोनों का समूह है जिसके अंदर आपको मैं बताऊं G G A B P T F, ये हार्मोन बताऊंगा आपको, ये हार्मोन स्रावित होते हैं पिट्यूटराइन से। गोनेडोट्रोपिन हार्मोन, ग्रोथ का मतलब वृद्धि hormone, A oxytocin, B vasopressin, P prolactin, T thyroid stimulating hormone और एफ फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये सब हार्मोन या जी जी ए बी पी टी एफ, ये सब पिट्यूटराइन है और ये हार्मोन पीयूष ग्रंथि से स्रावित होते हैं, इसलिए इसको मास्टर ग्रंथि कहते हैं। आज का बेटा वीडियो में टाइम इतना ही है, मैं ये टॉपिक थोड़ा और चलेगा, नेक्स्ट वीडियो में आपका ये पार्ट बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा, तो यहां तक आप तैयार करें, आगे मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगा। Thank you for watching.